हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और तंदुरुस्त तो होंगे ही, मेरी तरह एकदम तो होंगे ही। खाते पीते रहिए, बड़े अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखिए। पेपर के समय ऐसा ना हो कि आप लोगों का तबीयत तबीयत खराब हो जाए, ठीक है? क्योंकि पिछले टाइम मैंने देखा था दो बच्चियों का, जो कि इतनी टैलेंटेड बच्चियां थी, जो मेरा एग्जाम सेंटर जब लगा था वहाँ पर, तो वहाँ पर मैंने देखा कि एक बच्ची का तबीयत बहुत ख़राब हो गया था। इतनी टैलेंटेड बच्ची, इतनी होशियार बच्ची, ठीक है? तो पेपर में ये सारी चीज़ों का ध्यान रखें, कुछ भी चीज़ें ना खाएं, बाहर का बिल्कुल फास्ट फूड ना खाएं, ठीक है? तो चलो भाई, आज के सेशन में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं उस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले आप ये बताओ कि आप लोग का पढ़ाई कैसा चल रहा है, बढ़िया चल रहा है कि नहीं, एकदम मजे में चल रहा है कि नहीं? तो बिल्कुल मेरे साथ आप बात करिए करिए भाई, कमेंट में ही मैं जरूर देखती हूँ, सब लोगों की कमेंट में पढ़ती भी हूँ। तो आप लोग कमेंट करेंगे तो मुझे लगेगा हाँ आप लोगों से मेरी बात हो रही है। आप कोई भी आप लोगों की जो भी बातें हैं पढ़ाई से रिलेटेड आप मुझे कर सकते हैं, जैसा भी हो, ठीक है? चलिए भाई, आज के सेशन में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम उस पर बात करने वाले हैं। हमारा आज का टॉपिक क्या होने वाला है, तो Unit 5 जो है मिशन 2023 जो हमारा चल रहा है सीरीज धड़ाधड़ धड़ाधड़ का, इसमें आपको पूरे 70 से 70 मार्क्स मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। आपको कोई भी टॉपिक ऐसा लगता है कि जो समझ नहीं आया तो मुझे जरूर कमेंट करें कि मैम इसको एक बार फिर से डिस्कस कर दिए, तो मैं फिर से बताऊंगी आप लोगों को। तो आप लोग जरूर एक बार मुझे मेरे साथ जुड़े रहिए। सबसे पहली बात तो ये कि जुड़े रहेंगे तब तो आप जानोगे मुझे, है ना? तो आप लोग मुझे जानो, मैं आप लोगों को जानते रहूंगी, पहचानते रहूंगी, तो, तो फटाफट फटाफट मैं भी करते रहूंगी अपना काम, है ना? तो स्टार्ट करते हैं Unit 5 से 3 अंक इंपॉर्टेंट धड़ाधड़ का जो हमारा सेशन चल रहा है, इंपॉर्टेंट ताबड़तोड़ प्रश्न के ऊपर हम आज देखने वाले हैं। तो आज के लेक्चर में मैं पहले बता देती हूँ बच्चों की पुराना जो हमारा था लेक्चर, उसमें एक दिक्कत ये हो गया था कि लंबा हो गया था। हम बताते बताते मैं भी थोड़ी बहक जाती हूँ। क्या है कि मुझे जब पढ़ाते पढ़ाते होता है ना कभी कि हम शॉर्ट करना चाहे तो भी हमारा दिल मतलब धड़क जाता है कि लगता है कि यार यार इसको पूरा ही बता दें, पूरा ही बता दें, पूरा ही बता देते हैं, ठीक है? तो ऐसा ही कुछ हो गया था पिछले लेक्चर में और हमारा लेक्चर हो गया थोड़ा सा लंबा। तो इसी को शॉर्ट करने के लिए, क्योंकि मैं इसको उसी में बताने वाली थी इस टॉपिक को, पर इसमें कोई दिक्कत नहीं है, नए टॉपिक से स्टार्ट करते हैं। चलिए, दो प्रश्न इसमें आज मैं फिर एक बताने वाली हूँ क्या होता है, और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके पेपर के लायक है, तो आप मेरे साथ देखते जाइए। 3 अंक के प्रश्न में जीव समष्टियां, पारिस्थितिक तंत्र चैप्टर, जैव विविधता, पर्यावरणीय मुद्दे है तो है तो मुद्दे हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे हमारे पहले प्रश्न के ऊपर जो कि 2019 में आ चुका है। तो ये होता है आपके लिए इंपॉर्टेंट।
लिख लो, रट लो, जो करना है करो। अच्छा रटने की जरूरत नहीं है, मैं रटाती ही नहीं, रटाने वाला काम ही नहीं होगा मेरा, ठीक है। सिर्फ समझोगे मेरे स्टाइल में, ठीक है। तो मेरे स्टाइल में आपको समझना है। पहला प्रश्न जो दिया है वो लिखा है क्या, चारण खाद्य श्रृंखला एवं अपरद खाद्य श्रृंखला किसे कहते हैं। मतलब पसीने छूट रहे हैं ये नाम पढ़ पढ़ के, चारण, ये क्या चारण है भाई, अपरद, मतलब कभी सुना सुना भी नहीं, अरे थोड़ा बहुत सुन भी लेते गाना वाना जैसे तो दिमाग में वो चीज रहती, अब सुना ही नहीं है चारण वारण क्या होता है भाई, चरण थोड़ी जाना है, नहीं। तो ये क्या टॉपिक है, इस पर हम बात करेंगे कि ये पेपर में आता है, ऐसा भी क्वेश्चन आता है। चलिए पहला प्रश्न दिया है चारण के बारे में और अपरद के बारे में, किसके किसे कहते हैं, याद रखेंगे किसे कहते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके पेपर के लिए। चारण खाद्य श्रृंखला और अपरद खाद्य श्रृंखला में चारण खाद्य, इसको ग्रेजिंग फूड चैन कहते हैं, तो और ये डेट्रिटस फूड चैन होता है और ये ग्रेजिंग होता है। तो इसमें क्या होता है, चारण खाद्य में पादपों से प्रारंभ होगा। देखो यहाँ पर एग्जाम्पल देखो, पादपों से प्रारंभ होता है और ये शाकाहारी फिर मांसाहारी तक चलता है, यानी कि पादप से शुरू होगा, यानी कि छोटे जंतु से शुरू हो रहा है। छोटे जंतु क्या है, ये क्या है, उत्पादक है, उत्पादक से शुरू हो रहा है और अपघटक यानी कि उत्पादक से क्या आता है, उसके बाद उपभोक्ता, फिर अपघटक, छोटे से बड़े तक जाना। सीधी सीधी बात बोलूं, अपघटक तक हम नहीं बोलेंगे, यहाँ पर हम बोलेंगे क्या, उपभोक्ता तक। क्यों? क्योंकि ये छोटे पादप घास से लेकर कहाँ जा रहा है, ये शाखा से मांसाहारी जंतु तक जा रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं चारण खाद्य। नहीं समझे, फिर से देखो यहाँ पर टॉपिक लिखा है, चारण का मतलब होता है पादपों से प्रारंभ होकर छोटे जंतु और छोटे से बड़े जंतु, पादपों से शुरू हुआ छोटा जंतु फिर बड़ा जंतु, तो ये जो क्रम जो चल रहा है यही क्या कहलाता है, चारण खाद्य श्रृंखला। समझ आया, पादप, छोटा जंतु फिर बड़ा जंतु, ये क्रम में चल रहा है, इसको हम लोग बोलेंगे क्या, चारण खाद्य, ठीक है। तो चारण खाद्य श्रृंखला आई होप समझ आ गया होगा, एग्जाम्पल जरूर डालोगे इसको, इतना ही लिखना है। अब आते हैं क्या, अपरद की। अच्छा इसमें एक ये भी चीज याद रखना, ऊर्जा के सोर्स हेतु प्रत्यक्ष रूप से विकिरण पर निर्भर होते हैं। क्योंकि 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 बच्चे घास जो होता है सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, भाई साहब सनलाइट जैसे जैसे प्रकाश यानी कि सनलाइट जैसे ही पौधे पर पड़ेगा वो अपना भोजन फटाफट बनाएगा और वो बनाने के बाद कौन दे, दे किसको देगा, शाकाहारी, उसके बाद मांसाहारी। समझ आ रहा है? तो ये जो चल रहा है विकिरण, तो ये विकिरण पर निर्भर है, बिल्कुल है। पढ़े थे ना, कौन सा वाला याद करो, ऊर्जा का प्रवाह आएगा, आएगा, अब भी आने वाला है, ठीक है, अब नहीं पढ़े तो पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्या लिखा है, अपरद खाद्य श्रृंखला। अब ये क्या है, यह खाद्य श्रृंखला, भाई साहब इसको देखो, पत्ता गिरा और मृत हो गया, कहाँ जाएगा, मिट्टी में जाएगा। समझ आ रहा है, पत्ते गिरेंगे, ऐसे ऐसे वाला गाना सुने हो कि नहीं सुने हो, रिम झिम पानी गिरा दे मोर, पता नहीं रानी को ऐसे जाना नहीं, ऐसा कुछ सुनी हो। तो जब भी पत्ते गिरते हैं नीचे, जब पत्ते नीचे गिरेंगे तो वो मृत हो गए, मृत हो गए तब तो नीचे गिरे हैं। अब मृत होने के बाद मिट्टी में मिलेंगे, अब मिट्टी में मिलने के बाद छोटे छोटे जीवाणु उसको क्या करेंगे, तोड़ देंगे, क्योंकि वो मृत हो गए। और मृत कार्बनिक पदार्थों को सरल मतलब तोड़ने का कार्य, डीकम्पोज करने का कार्य, अपघटन करने का कार्य कौन करता है, जीवाणु और कवक करते हैं, ठीक है। तो ये है आपका का अपरत खाद्य श्रृंखला, जिसमें गिरी हुई पत्ती हो चाहे मृत जंतु हो, यानी कि मृत कार्बनिक पदार्थ हो, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा इसको, मतलब ये जो मृत पदार्थ होते हैं उसको कवक जीवाणु क्या करेंगे, अपघटन का कार्य करते हैं ना, उसको मृत सड़े गले पदार्थों को अपघटन कर देते हैं, है ना, और मिट्टी में मिला देते हैं। तो यहाँ पर मुझे ये बताओ, मृत कार्बनिक पदार्थ सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बना रहा है क्या, या सनलाइट को उसको डायरेक्ट जरूरत पड़ती है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं पड़ती। यही है अपरत। समझ आ रहा है? मतलब जो गिरी हुई पत्तियां मृत जंतु होते हैं यानी मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं, वो मर जाएंगी, मिट्टी में मिल जाएंगी। तो मिट्टी में कब मिलेगी, जब इसका क्या होता है, अपघटन होता है। तो अपघटन के लिए क्या चाहिए, जीव जीवाणु चाहिए, कवक चाहिए। समझ आ रहा है? तो ये होता है क्या अपरत खाद्य श्रृंखला। या ऊर्जा के स्रोत हेतु सौर विकिरण पर निर्भर होगा क्या? नहीं भाई साहब, वो गिर चुकी है, उसका क्या काम है, वो क्या करेंगी, भोजन बना के पत्ती नीचे गिर गई, उसको सूर्य के प्रकाश की चाहिए क्या उपस्थिति? नहीं चाहिए। तो ऐसे जो जीव होते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, मतलब ऐसे खाद्य श्रृंखला को हम क्या बोलते हैं, अपरत खाद्य श्रृंखला कहते हैं। एक और प्रश्न इसमें आता है क्या, फूड क्या बोलते हैं उसको, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में अंतर। आपके लिए ये क्वेश्चन है, आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में क्या अंतर है। चाहे एक लाइन में ही आंसर दो, मुझे जरूर दो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन के ऊपर हम बात करें। देखो ये है घास है, घास को कौन खाया, खरगोश खाया, खरगोश को मोर खाया, चारण खाद्य श्रृंखला, ठीक है। अब अपरद में देखो पत्तियां सूखी गिर गई, मृत मरे, देखो कुत्ते मर गए हैं, बिल्ली मर गई, जो भी मर गए, और मरने के बाद इसको डीकम्पोज हो जाता है मृदा में। देखो हड्डी बस बचती है, हड्डी का डीकम्पोजर नहीं हो पाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न दिया है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न अभी मैं बताने वाली हूँ, उसका नाम वेरी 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 इंपॉर्टेंट करके लिख लो भाई साहब, ये आता है पेपर में, ठीक है। देखो ये दसवीं में भी पढ़ा हुआ है, रिवाइज हो रहा है, बस इतना समझो। प्रश्न दिया है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा के प्रवाह को समझाइए। अब बोल दिया कि जब भी हम कोई भी पारिस्थितिक तंत्र देखते हैं, यानी कि उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक देते हैं, तो हम देखेंगे क्या कि एनर्जी का प्रवाह कैसे ऊपर, नीचे से ऊपर की ओर जाता है। इसका मतलब ये हुआ, क्या कह रहा है इस पर हम बात करते हैं। देखो ये एकदम छोटा सा इजी है, बहुत इजी है, यहीं पर समझते हैं। मान लो जाए यहाँ पर हमने एक पिरामिड बना दिया, ठीक है, ठीक है भाई बना दिया तो क्या हो गया, चलो आगे देखते हैं। अब इस पिरामिड में हम देखेंगे ये रहा, यहाँ पर हमने घास लिख दिया, घास को खाने वाले जो भी जीव है, मान लो जाए हमने यहाँ पर बना दिया खरगोश ही बना दिया, कोई दिक्कत नहीं, मेरा स्पेशल खरगोश, ठीक है। अब खरगोश को खाने वाले मान लो जाए यहाँ पर हमने बना दिया सांप, ठीक है। अब सांप को खाने वाले हमने यहाँ पर बना दिया बाज, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखो जो आपका घास है ये क्या है? उत्पादक। घास क्या है? उत्पादक है। खरगोश क्या है? प्राथमिक उपभोक्ता। सांप क्या है? द्वितीयक उपभोक्ता। बाज क्या है? तृतीयक उपभोक्ता। फिर इसका हो जाएगा खत्म, मतलब मृत्यु हो जाएगा और अपघटन के लिए वो मृत्यु मिट्टी में मिल जाता है, ठीक है। मृत्यु हो जाएगा तो डिकम्पोजर डिकम्पोज हो जाएगा इसका। अब देखो जब हम बोलते हैं घास की बात करें या सनलाइट की, पेड़ पौधे की बात करें, तो ये जो घास है या पेड़ पौधे जो होते हैं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, बनाते हैं, है ना। और जब ये बनाते हैं अपना भोजन तो क्या अब एक बात बताओ, ये सनलाइट क्या पूरा सनलाइट जो है क्या इस घास तक पहुंचता होगा क्या? नहीं, ये पूरे घास तक ये सनलाइट जो है नहीं पहुंच पाता है, ठीक है। अब ध्यान देना, सूर्य के प्रकाश का मात्र 10% भाग ही, कितना प्रतिशत बेटा? 10% भाग ही हमारे कहाँ घास तक यानी कि पेड़ पौधों तक पहुंचता है। यानी कि अगर 100% निकल रहा है तो इतना बड़ा ये एटमॉस्फेयर है पूरे में फैलेगा, उसमें से पेड़ पौधों तक पहुंचते पहुंचते सिर्फ 10% भाग ही पहुंच जाता है। ऊर्जा का 10% का नियम आपने सुना ही होगा, पढ़ सकते हो, बहुत इजी है। मेन जो टॉपिक मैं समझाना चाह रही हूँ उस पर हम बात करेंगे, ऊर्जा के प्रवाह पर बस, ठीक है। चलो अब यहाँ पर देखो 10% तो घास ने ले लिया, तो ऊर्जा का 10% का नियम यही तो कहता है कि देखो ये जो 10% इसके लिए 100 के बराबर है, ठीक है। अब जो 10% में यानी कि ये इसके लिए 100 के बराबर है तो 90% भाग ये खुद ले लेता है अपने जैविक कार्य करने के लिए, और मात्र और मात्र 10% जो है यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता को दे देता है। पहले समझो फिर लिखा क्या है फिर बताती हूँ, ठीक है, आप लोगों को समझ आ जाएगा। अब इसके लिए 10% ऊपर दे देगा तो इसके लिए 10% 90 के बराबर हो गया, समझ आ रहा है। अब मुझे ये बताओ, मान के चलो कि यहाँ पर इस घास ने 10,000 प्रकाश, 10,000 जूल प्रकाश को एब्जॉर्ब किया, ठीक है। 10,000 प्रकाश को यानी कि 10,000 प्रकाश के जूल को, जूल में ही नापते हैं प्रकाश को, ठीक है। तो 10,000 कम से कम इन्होंने प्रकाश को एब्जॉर्ब किया, 10,000 का इन्होंने 90% खुद यूज किया, 10% सामने वाले को दे दिया, यानी कि 10,000 का 10% ये ऊपर वाले को दे दिया, है ना। तो काट दो भाई, कितना ऊपर वाले को देगा, दो कट गया, ये तीन कट गया तो एक हजार दे दिया खरगोश को। इतनी ऊर्जा किसको मिल गई? खरगोश को। अब एक हजार का नाइन्टी, मतलब ये ऐसा समझो तो ये एक हजार इसके लिए तो हंड्रेड के बराबर है, लेकिन इसमें से नाइन्टी परसेंट अपने जैविक कार्य को करने के लिए यूज करेगा और दस प्रतिशत किसके दे देगा? सात को। ऊर्जा दे रहा है ना, नीचे से ऊपर क्यों देखो ऊर्जा का क्या हो रहा है, कमी होते जा रहा है। समझ आ रहा है? मैं बताना ये चाह रही हूँ कि ऊर्जा का जो प्रवाह होता है एक तो सीधा हो रहा है, ऊपर से ऊर्जा जो है कम जा रहा है, ऊपर की तरफ जब जाता है तो ये कम चलते जाता है, यानी कि उत्पादक से अपघटक तक एनर्जी कम होती जाती है, ठीक है। अब सांप के लिए अब एक हजार का दस प्रतिशत फिर से कर दो भाई, एक हजार का दस प्रतिशत निकाल दो तो कितना आ जाएगा? सौ। तो सौ प्रतिशत किसको आ गया? सौ, सौ, सॉरी ये एक हजार लिखा गया, सौ, ठीक है। तो सौ किस, सौ किसको मिलेगा? सांप को मिल जाएगा, ठीक है। तो अब इसके लिए ये हंड्रेड के बराबर हो गया, तो नाइन्टी परसेंट जैविक प्रक्रिया को करने के लिए यूज करेगा और टेन परसेंट फिर से बाज को दे देता है। तो इस तरीके से देखोगे, इस तरीके से देखोगे तो ऊर्जा का प्रवाह जो है सीधा हो रहा है। ऊर्जा का प्रवाह कैसे हो रहा है? सीधा चल रहा है। और इसी को हम लोग कहते हैं क्या? ऊर्जा का जो हास्य हो रहा है। जब भी किसी खाद्य श्रृंखला में हम पढ़ते हैं तो हमेशा एनर्जी लॉस यानी कि कम होते जाते हैं। इसीलिए प्रश्न में लिखा है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा क्या है, एक तो ये वो बताओ ऊर्जा क्या है पारिस्थितिक में, और खाद्य श्रृंखला में इसका ह्रास कैसे होता है या क्या होता है इसके बारे में बताओ। तो आपको इतनी चीजें याद रखनी पड़ेगी। दूसरा प्रश्न यहीं पर लिखा है ना, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, तो ये क्या तात्पर्य है इसके बारे में भी लिखोगे। प्रश्न सेम है, सिर्फ एग्जाम्पल आपको याद रखना है, ये डायग्राम आपको बनाना है और किस तरीके से टेन परसेंट का नियम लागू होता है उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। तो ये है। अब आंसर पढ़ो क्या लिखा है, बहुत ईजी, बहुत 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 ईजी। देखो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, जो पेपर में लिखना है वो उसकी बात हो रही है ना, तो किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा स्रोत से ग्रहण की गई ऊर्जा को उत्पादकों से विभिन्न उपभ-, उपभोक्ताओं फिर अपघटकों की ओर भोजन के रूप में स्थानांतरण होने की क्रिया को ऊर्जा का प्रवाह कहते हैं। चाहे आप किसी भी पारिस्थितिक तंत्र की आप बात करो तो पारिस्थितिक तंत्र में क्या चीजें होती हैं? एक तो आपका, अ, प्रकाश, प्रकाश की उपस्थिति में उत्पादक अपना भोजन बनाने वाले, और दूसरा उपभोक्ता और अपघटक। ये भोजन का क्या हो रहा है, ची-, वो आप स्थानांतरित कर रहे हो भोजन को, उत्पादक से उपभोक्ता और उपभोक्ता से अपघटक तक। उसी तरह जब भोजन को जब एक दूसरे का जब भोजन बनता है तो ऊर्जा भी तो चेंज होती जा रही है ना, नीचे से ऊपर की ओर ऊर्जा बदलते जा रही है, ऊर्जा का प्रवाह होते जा रहा है। यहाँ पहले ये खाया तो उसकी एनर्जी, जैसे सूर्य, सूर्य के प्रकाश की एनर्जी को घास ले लिए, घास को खाने वाले प्राथमिक तो उसके में एनर्जी चली गई, फिर द्वितीयक में चली गई, फिर तृतीयक में चली गई, तो एनर्जी का प्रवाह तो हो रहा है ना, तो यही तो एनर्जी का प्रवाह कहलाता है, ऊर्जा का प्रवाह इसी को हम कहते हैं।
अब देखो इसमें ऊर्जा का ह्रास की बात हो गई कि ऊर्जा का ह्रास कमी कैसे हो रहा है, हमने देखा ना टेन परसेंट का नियम देखा, तो इसको पढ़ो। सूर्य द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा को एक या दो प्रतिशत भाग को हरे प्रकाश यानी कि पेड़ पौधे जो ही, यानी कि जो अभी मैं बात की थी ना टेन परसेंट का ही यूज करते हैं, एक्चुअल में टेन को हम एक से दो परसेंट के रूप में हम लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, वन टू टू परसेंट, लेकिन इसके लिए हंड्रेड के बराबर हो जाता है, ठीक है। तथा भोज्य पदार्थों को जो भी आप कार्बनिक पदार्थ सी ओ टू का इस्तेमाल करते हैं, ऑक्सीजन सॉरी पानी का इस्तेमाल करके जो फूड बनाता है ग्रास, उसी का इस्तेमाल, मतलब वो एक रासायनिक में चेंज होगा, ग्लूकोज बनता है, क्योंकि पौधे जो होते हैं ग्लूकोज बनाते हैं, ठीक है, और वो रासायनिक पदार्थ होता है और इसी को इकट्ठा करते जाते हैं और इसी का यूज उपभोक्ता करते हैं, ठीक है। डॉक्टर कैलाश चंद्र एग्जाम इसको याद रखोगे, डॉक्टर कैलाश चंद्र उन्नीस सौ बहत्तर, इनके अनुसार पौधों द्वारा भोज्य पदार्थों के रूप में संचित ऊर्जा का लगभग 90 परसेंट, अभी बताई ना मैं, 90 प्रतिशत भाग वो स्वयं अपनी जैविक प्रक्रियाओं को करने के लिए यूज करते हैं और उस और उसके शरीर के बाहर उष्मा के रूप में निकल जाती है। क्या पूरे एनर्जी को यूज कर पाएंगे क्या? नहीं, कुछ जो होता है वो उष्मा के रूप में बाहर निकल जाता है, ठीक है। दिखा ना, शेष टेन परसेंट भाग संचित भोज्य पदार्थ के रूप में प्राथमिक उपभोक्ता द्वारा, ऊपर वाला कितना लेगा उसके लिए टेन परसेंट दे देता है, ठीक है। तो ये है प्राथमिक उपभोक्ताओं द्वारा ग्रहण कर ली जाती है। और थोड़ा सा देखो, इसी प्रकार यदि हम प्राथमिक उपभोक्ता की बात करें तो वो नब्बे प्रतिशत भाग को खर्च करेगा और टेन परसेंट द्वितीयक को दे देगा। समझ आ रहा है ना? अभी देखिए हम लोग दस हजार वाला सेम वही है, ठीक है। तो ये पारितंत्र में ये क्रम जो है चलता रहेगा और अंत में अपघटक मृत जीवों को क्या करेंगे, अपघटन कर देते हैं और कुछ ऊर्जा को यूज कर लेते हैं, ठीक है, और कुछ स्वयं का उपयोग करने में लगाते हैं। और इस प्रकार पारितंत्र में ऊर्जा एक दिशा, अच्छा इंपॉर्टेंट, ऊर्जा का प्रवाह एक दिशीय होता है, एक दिशा में, याद रखेंगे ऊर्जा का प्रवाह एक दिशात्मक होता है, ये पेपर में पूछा गया था एक नंबर का। प्रत्येक स्तर में इस इसके कमी आती है, ऊर्जा की कमी आती जा रही है, भाई ऊपर जाते जाएगा तो ऊर्जा की कमी अपने मन से भी लिख सकते हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है। अतः पारितंत्र में आहार श्रृंखला जितनी छोटी होगी ऊर्जा का ह्रास उतना ही कम हो गया, यानी कि आपके उत्पादक उपभोक्ता अपघटक जो होते हैं वो कम जितने होंगे उतना ही एनर्जी का ह्रास या कमी कम होते रहेगा, ठीक है। तो इतना मुझे लग रहा है आप लोगों को एकदम धड़ाधड़ के सेशन में समझ आ गया होगा। आई होप आप भी मेरे साथ अपनी एनर्जी को लगाए होंगे यहाँ पर, क्योंकि मैं भी अपनी एनर्जी आपको बताने में समझाने में लगा रही हूँ, ठीक है। तो मेरा भी एनर्जी लॉस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, है ना। तो चलो भाई आज के सेशन, फटाफट के सेशन में हमारा टॉपिक जो है, दो टॉपिक था वो खत्म हो चुका है, ठीक है। तो हमारे Unit 3 से तीन अंक के प्रश्न जो है, दो हमारा पार्ट खत्म हो चुका। एक आध और देखती हूँ, बनाती हूँ आप लोगों के लिए, आप लोग कमेंट जरूर करें, बना दो करके, तो फिर मैं जरूर बनाऊंगी, ठीक है। आप लोग मुझे सपोर्ट करो पहले, तब तो मैं जाके आप लोग के लिए मेहनत कर पाऊंगी ना।
तो चलिए भाई, आज के सेशन हमारा खत्म होता है, यही मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।